हाय गाइस, आज हम लोग बात करेंगे कि why not paid courses. जी हाँ, मुझे सजेशन मिलता है अक्सर Instagram पे और यहाँ यूट्यूब पे भी कमेंट में कि आप paid courses क्यों नहीं बनाते। paid courses, इतने सारे लोग paid courses बना रहे हैं, काफ़ी सारा पैसा बना रहे हैं, तो आप क्यों नहीं बनाते हैं paid course? आप सात आठ साल से, इनफैक्ट उनसे पहले से मैं पढ़ा रहा हूँ, तो फिर मैं क्यों नहीं बनाता? देखिए, इसके पीछे रीज़न तो वैसे है कुछ कुछ, जो मैं कुछ में से कुछ मैं आपको बता सकता हूँ, जब शेयर कर सकता हूँ मैं आपसे। मैं आपको बात बता रहा हूँ उस वक्त की जब थ्री जी नहीं था, फोर जी नहीं था, फाइव जी नहीं था और ब्रॉडबैंड वगैरह भी इतना ज़्यादा फेमस नहीं था उस वक्त मैं बात कर रहा हूँ। इनफैक्ट ब्रॉडबैंड आज भी मेरे एरिया पे नहीं है बी एस एन एल का, उस वक्त तो बिल्कुल भी नहीं था। तो उस वक्त की मैं आपको बात बता रहा हूँ। उस वक्त जब मैं पढ़ा करता था कॉलेज में, तब मैं मुझे मन करता था कि मैं कोई कोर्स देखूं, क्योंकि यूट्यूब पे उतने लोग एक्टिव नहीं थे उस वक्त, ना ही इतने सारी चीज़ें अभी आपको जितना कुछ देखने को मिल जाता है उतना कुछ था नहीं यूट्यूब पर। तो एक दो प्लेटफॉर्म थी ऐसे, तो उस वक्त इंडिविजुअली भी लोग नहीं बेचते थे। मतलब आजकल तो कोई भी कोई भी कोर्स डॉक्यूमेंट कहीं से टाँप के और एक वीडियो क्रिएट कर देता है सीरीज़ और उसको कोर्स के नाम पे बेच देता है और वो बिकता भी है। लेकिन पहले ऐसा नहीं था, कोई भी इंडिविजुअल साइट बना के नहीं बेचता था, वह किसी एक दो प्लेटफॉर्म पर ही बिका गिरता करता था, जैसे लिंडा हो गया और यूडमी हो गया और इस तरह की कुछ प्लेटफॉर्म्स थे जहाँ पर बिका करता था। तो उस तरह की जगहों पर जब मैं जाकर उसको देखता था कि भाई ये वाला कोर्स अगर मुझे मिल जाता तो मैं मुझे कुछ सीखने को मिलता। तो कोर्सेज़ देखता था मैं, उसमें कोर्सेज़ की कीमत होती थी उस वक्त एक हज़ार दो हज़ार रुपये, या फिर सब्सक्रिप्शन मॉडल हुआ करता था कि आपको मंथली देना पड़ेगा। तो उस वक्त मुझे लगता था कि कि इतने कोर्स का इतना महंगा, मतलब अपना एक होता था कि बजट नहीं था अपने पास, पैसा उतना था नहीं कि सारी चीज़ें मैनेज हो सके। आप सब कुछ मैनेज कर रहे हो एक आप खुद से, तो पैसा खर्च करने में सोचना पड़ता था कि ये कोर्स अगर मैं परचेज़ कर लूँ, मान लीजिए कोर्स परचेज़ भी कर लिया तो फिर इंटरनेट का डेटा कहाँ से आएगा। आप कोर्स परचेज़ करेंगे एक हज़ार रुपये का, फिर आपको इंटरनेट का डेटा भी चाहिए, अगर चालीस पचास जी बी का है तो उतना आपको डाउनलोड करना है या फिर आपको देखना है तो उतने का आपको डेटा भी चाहिए होगा, तो फिर वो भी महंगा था उस, उस वक्त। तो ये सारी चीज़ें सोच कर जब मैं उसको सीख नहीं पाता था, तो वो सारी जो बातें हैं, वो सारी बातें आज भी मेरे दिमाग में कहीं ना कहीं क्लिक करने लगती हैं जब मैं paid courses बनाने की कोशिश करता हूँ या फिर paid courses बनाने के बारे में सोचता हूँ। तब जो लोग मुझे Twitter पे फॉलो करते हैं उनको पता होगा कि मैंने कई बार कहा कि मैं यूडीमी में अपने कोर्स लाने वाला हूँ, अपने ये, मगर मैं आज तक ला नहीं पाया। क्यों? क्योंकि मैंने अकाउंट क्रिएट किया उसमें, तो मैंने कोशिश भी की, फिर मैंने उसको यूट्यूब पर ही डाल दिया। आप देखेंगे लैंगचेन का, लैंगचेन मैं उसी में सोच रहा था कि वहीं पर डालूंगा, लेकिन फिर मैंने देखिए इसको मैंने यूट्यूब पर ही डाल दिया और वह भी फ्री, वह भी नोट्स भी मैंने फ्री कर दिया। तो ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि जब भी मैं paid courses बनाने की कोशिश करता हूँ तो कहीं ना कहीं मुझे मेरा जो वो, वो दिन है, वो जो मेरे पुराने दिन है, वो मुझे कहीं ना कहीं मेरे माइंड में क्लिक होने लगता है और मैं उसको, उसको पेड नहीं बना पाता कि यार मैंने तो ये सारी चीज़ें छोड़ दी क्योंकि मेरे पास पैसा नहीं था उस वक्त, मैं सीख नहीं पाया। क्योंकि हो सकता है कि मैं उसको सीखता उस वक्त तो मेरे पास और ज़्यादा बेहतर नॉलेज होता है।
वह चीज़ कहीं ना कहीं मेरे दिमाग में क्लिक करता है और मैं पेड बनाता तो हूँ लेकिन मैं उसको पेड रख नहीं पाता। बस यही एक मेजर रीज़न है जिसकी वजह से मैं paid courses नहीं बनाता हूँ। दूसरी जो रीज़न है वह है कि फ्रीलांसिंग से मेरा अच्छा खासा गुजर बसर हो जाता है, मतलब पैसे के मामले में। तो मैं नहीं चाहता कि अननेसेसरीली मैं paid courses बना दूँ और फिर बच्चों को उसमें इन्वेस्ट करना पड़े और फिर वह सीखें, इसलिए मैं सारी चीज़ें फ्री रखता हूँ। तो ये दो रीज़न है जो है आपको भी दिख रहा है सामने, बिकॉज मुझे मेरे दिमाग में तो अभी यही दो रीज़न आ रहा है। लेकिन जो लोग मुझे सजेशन देते हैं और रीज़न देते हैं उनका भी बहुत ही वैलिड पॉइंट है कि अब ज़माना जो है वो बदल गया है, अब ज़माना उस तरीके का रहा नहीं। अब लोगों के दिमाग में ये काम करता है कि जस्ट बिकॉज ये फ्री है तो ये उतना अच्छा नहीं है कंपेरिजन टू पेड वन, इसीलिए पेड जो होता है वो ज़्यादा चलता है फ्री के कंपेरिजन में। इसीलिए मुझे सजेशन किया सजेस्ट किया जाता है कि आप पेड में रखिए, फ्री भी बनाइए लेकिन पेड भी रखिए। जिस तरीके से कुछ ये बना दिया फिर उसका प्रीमियम ले आए, इस तरीके से मुझे सजेशन मिलता है। तो इस पर मैं विचार विमर्श करूँगा, जो भी सजेस्ट करते हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन इस पर विचार विमर्श करने की आवश्यकता है कि क्या चीज़ें करना ठीक रहेगी, यानी कि मतलब एक अंदर से आवाज़ आनी चाहिए ईमान से कि हाँ ठीक है, तो फिर उसको किया जा सकता है। ऐसा मैं बिल्कुल नहीं कहता कि नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं मैंने एक बहुत पहले वीडियो डाला था, मुझे याद नहीं कि उसका मैंने टाइटल क्या रखा हुआ था, अगर मुझे मिल जाए तो मैं यहाँ पर लगा दूँगा उसको थंबनेल उसका। तो उस वक्त वही सारे लोगों ने कमेंट किया था कि फ्री वाला अच्छा नहीं होता, पेड वाला अच्छा होता है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैंने कभी भी ये सोच कर वीडियो नहीं बनाया कि ये फ्री है तो मुझे इस पर ध्यान नहीं देना या फिर मुझे इसको ठीक से बनाना नहीं है। तो वैसे तो आप जितने भी यूट्यूब पर इतने हैरी है, विनोद थापा टेक्निकल है, दुर्गेश है और अनिल है, और भी बहुत सारे लोग हैं जो बनाते हैं फ्री में सारा का सारा चीज़। तो आपको क्या लगता है कि उन लोग मेहनत नहीं करते या फिर उन लोगों का ध्यान नहीं है कि भाई ये तो फ्री है किसी तरह बना दो? तो वैसा बिल्कुल भी नहीं है। इक्वली हम लोगों का इक्वली में इनफैक्ट मैं कहूँ कि हमारा ज़्यादा मेहनत लगता है, बिकॉज हमारा उसमें पैशन काम कर रहा था, हमारा ग्रीड काम नहीं करता उस पर कि ये paid course है तो इसको दो महीने में ख़त्म करना, वरना दो महीने से ज़्यादा हो गया तो कोई ख़रीदेगा नहीं। और इसमें चमक धमक वाली प्रोजेक्ट्स और यूआई लगानी है, बजाय जो बिहाइंड द सीन वर्क करता है, जो लॉजिकल फंक्शनैलिटी है उसको बताने के बजाय ज़्यादा टाइम लगाओ सी एस एस पे और टेलविंड सी एस एस और बूट स्ट्रैप और ReactJS यू आई बनाने पे, ताकि उसको सामने दिखे और वो परचेज़ करें। तो हमारा इस पर भी फोकस नहीं होता, हमारा फोकस होता है फंक्शनैलिटी पर। ये फंक्शनैलिटी लोगों को समझ में आनी चाहिए, जो डिफ़िकल्टीज फेस होती है एक्चुअली में वो आपको सीखने को मिलना चाहिए। तो ये ज़माना अब वैसा रहा नहीं। अब लोगों के दिमाग में कहीं ना कहीं चीज़ें ऐसे ही काम करती है कि फ्री है तो अच्छा नहीं है, पेड है तो ज़्यादा अच्छा होगा। इस तरीके से ये जो पॉइंट जिन लोगों ने मुझे बताया है और काफ़ी वैलिड पॉइंट लगता है, क्योंकि उस वीडियो के कमेंट को जब मैंने पढ़ा तो वहाँ पर मुझे काफ़ी सारे लोगों ने कहा कि आपका फ्री है तो उतना अच्छा नहीं होता कंपेरिजन टू जब हम लोग पैसे देकर ख़रीदते हैं तब। ये सिर्फ और सिर्फ माइंडसेट का वर्क होता है। अगर मैं यही सारी चीज़ें पेड कर दूँ तो फिर लोग कहें कि हाँ पेड है तो बहुत अच्छा है, बस आपको पीडीएफ देना है इसमें और कुछ खास आपको करना नहीं होता, और आपको थोड़ा सा एनिमेशन यहाँ से कुछ आना चाहिए, यहाँ से कुछ आना चाहिए, फिर यहाँ से कुछ आना चाहिए और यहाँ कुछ घूमता रहना चाहिए, तो फिर लोगों को लगता है कि हाँ बहुत अच्छा है। एनिमेशन से आप एनिमेटर बनेंगे, कोडर नहीं बनेंगे। ये तो व्यंग करने की बात हो गई, लेकिन हम लोग उस पर नहीं जाते हैं। मैं paid courses वाले टॉपिक पर ही रहना चाहूँगा। सो मैं इसमें विचार करूँगा, जिन लोगों ने भी सजेशन दिया उनका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं इस पर विचार करूँगा कि क्या paid courses हो सकती है क्या। वैसे मैं स्टडी मटेरियल और जो आप देखते हैं छोटा मोटा प्रोजेक्ट मैं सेल करता हूँ यहाँ पर, लेकिन बहुत ही कम प्राइस में मैं सेल करता हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा प्राइस रखना सही नहीं है। प्लस प्राइस रखने का बस इतना सा रीज़न है कि कम्प्लीटली फ्री लोग वैल्यू नहीं करेंगे, ये एक फैक्ट बात है। अगर इसको मैं इग्नोर करूँ या फिर इसको मैं एक्सेप्ट ना करूँ इस फैक्ट को, तो मैं सबसे बड़ा बेवकूफ़। लोगों वैल्यू नहीं करते हैं फ्री की चीज़ें, आजकल ऐसा ही ज़माना है। इनफैक्ट बहुत पहले से यही ज़माना था, बस कुछ कुछ लोग थे जिनको पता था कि फ्री हो पेड हो, क्या कंटेंट है, क्या सामान है, वह ज़्यादा वैल्यू करता है। कि पालक की पालक है, अगर पाँच रुपये के जी दस रुपये के जी में मिल रहा है पालक, तो उसको लोग खरीदने की बजाय अंगूर खरीदते हैं जो कि सौ रुपये के जी पे मिलता है, क्योंकि उनको लगता है कि उस पर ज़्यादा विटामिन्स मिलेगी। तो अभी भी माइंडसेट वैसा ही, बल्कि ऐसा तो एग्जाम्पल भी दिया करते थे हम लोग को, जो बुजुर्ग लोग थे वो यही एग्जाम्पल देकर हम लोग को समझाते थे कि क्यों जो सस्ता होता है वह भी कभी-कभी बेहतर होता है। लेकिन अब वैसी जनरेशन रही नहीं, अब इनका माइंडसेट अलग तरीके से काम करता है। इनको लगता है कि वाकई में जो फ्री है वह बिल्कुल भी किसी लायक नहीं होता। मैं सबकी बात नहीं कर रहा, ठीक है, आप सबकी बात नहीं मैं नहीं कर रहा, लेकिन कुछ कुछ लोग ऐसे हैं जो कि हैं ऐसे। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं paid courses जो बनाते हैं वह ज़्यादा बेहतर सक्सेस की ओर आगे बढ़ रहे हैं, उनको ज़्यादा फेम मिलता है, ज़्यादा पैसा मिलता है, ज़्यादा रिस्पेक्ट भी मिलता है, जहाँ तक मैं देख रहा हूँ। तो फिर फ्री वालों का क्या हो रहा है, फ्री वाले कर क्या रहे हैं? यही ये भी ये बात भी मेरे दिमाग में कभी कभी आता है कि फ्री वाले आखिर कर क्या रहे हैं। तो इस पर दोस्त विचार करने की आवश्यकता है। देखेंगे, इसमें देखेंगे। देखिए मेरा मोटिव क्या था मैं आपको बताना शुरू से ही कि चीज़ें फ्री रखनी है और जिनको देखना होगा वो देखेंगे, किसी चीज़ पर फोकस नहीं करना। मेरा फ्रीलांसिंग बढ़िया से चल रहा है, मैं सैस भी कुछ कुछ क्रिएट करता रहता हूँ, हालांकि वो वर्कआउट नहीं कर रहा। दो मैंने क्रिएट किया था जो कि फेल हो गया, बट मैं अभी उसमें लगा हुआ, अगर एक भी प्रोडक्ट चल जाए तो बहुत बढ़िया। तो इस तरीके से चीज़ें मैं एडजस्ट करने की, मैनेज करने की कोशिश करता हूँ। लेकिन जब माइंडसेट लोगों का ऐसा हो जाए कि आप फ्री देते हो तो आप वो ठीक नहीं है, या फिर जो पेड है वह सबसे बेहतर है और उस फ्री को देखा ही ना जाए, तो फिर जब फ्री को देखा ही नहीं जाए तो फिर उसको क्रिएट करके फ़ायदा नहीं होता है। मैं सबकी बात नहीं कर रहा, लेकिन मैक्सिमम लोग अब ऐसे हो चुके हैं। तो कहीं ना कहीं चीज़ें बदलने की आवश्यकता है और मुझे अपने आप को अपग्रेड करने की आवश्यकता है, एडिटिंग में भी और चीज़ों को सर्व करने के प्रोसेस में भी। एक और मोटिव था मेरा फ्री में रखने का कि मैं चाहता था कि फ्री में सब कुछ रहे और मैं डोनेशन कलेक्ट करूँ। मेरी जो वेबसाइट थी बहुत पहले की मैं बात बता रहा हूँ, तब डोनेशन का एक लिंक हुआ करता था पेपल का और बाकी सब पेमेंट्स गेटवे का। तो मैं ऐसा चाहता था कि कम्युनिटी फ्री रहे हमारा, मतलब हम लोग एक कम्युनिटी बन जाएँ, प्रोग्रामर्स की कम्युनिटी बन जाए, टीम बन जाए एक, और हम लोग डोनेशन कलेक्ट करें। और फिर मैं स्कूल ठीक करना चाहता था, मतलब आसपास के जो मेरे स्कूल है, सरकारी स्कूल जहाँ पर मैंने पढ़ाई की थी, वो स्कूल मैं ठीक करना चाहता था। और भी बहुत सारे स्कूल हैं यहाँ पर, जो कि जिनकी स्थिति उस वक्त ठीक नहीं थी। अभी तो काफ़ी पहले से बेहतर है, लेकिन उतनी अच्छी नहीं थी उस वक्त। मैं चाहता था कि मैं डोनेशन कलेक्ट कलेक्ट करके और स्कूल ठीक कर दूँगा, वो सारी चीज़ें। बहुत ही बेवकूफ़ी वाला, <laughs> बेवकूफ़ी वाली सोच थी वो। वैसे वो हुआ नहीं, किसी ने डोनेशन किया नहीं, तो मैंने वो डोनेशन वाला लिंक हटा दिया और सब कुछ मैंने हटा दिया। लेकिन फ्री का फ्री ही रह गया कंटेंट, मैंने फ्री मतलब paid course में लेके नहीं आया, ये कहने का मतलब है। देखिए ये ऐसे काम नहीं करती, मेरा बिजनेस माइंड उतना ज़्यादा काम नहीं करता है, तो उस वजह से चीज़ें मैं ठीक तरीके से ये इसको लाइन अप कर नहीं पाया। देखिए कैसे काम करती है चीज़ें। अब मेरे पास काफ़ी अच्छा दिमाग है, पहले से बेहतर है, तो कैसे काम करती है। आपको भीड़ जमा करना होता है, आपको ऐसा नहीं है कि आप कंप्यूटर वाले लोग जमा करेंगे तो आपका काम होगा कंप्यूटर वाला, ऐसा नहीं होता है। आपको भीड़ जमा करनी होती है जो आपके साथ जुड़े हों तन मन धन से। फिर आप चाहे जो भी कर रहे हो, जो भी काम कर रहे हो, देख आपने देखा होगा, आई होप कि मैं किसी को ऑफेंड ना करूँ, तो आपने देखा होगा कि बहुत सारे यूट्यूब में यूट्यूबर्स हैं जो गालियाँ देते हैं और अपने उन्होंने बहुत सारा भीड़ जमा कर लिया हुआ है, और फिर वो लोग अपने एक उन्होंने अपना एक फाउंडेशन भी बना लिया हुआ है और लोग डोनेट करते हैं। कहीं बाढ़ आ गई, कहीं कहीं भूकंप आ गया तो लोग डोनेट करते हैं। अब अगर आप उसको बोलने के लिए जाएँ उस बंदे को कि ये तो गालियाँ देता है, इस तरीके से ये है, तो उसके जो फॉलोवर हैं आपको डिफेंड करना शुरू कर देते हैं कि उसने यहाँ पर इतना डोनेशन किया है, तुमने क्या किया है, इस तरीके से आकर डिफेंड करते हैं। तो इस तरीके से चीज़ें काम करती हैं। आपको भीड़ जमा करनी है, फॉलोअर्स बनाने हैं और फिर आपको उनसे पैसा बना के ब्रांड्स वगैरह जो आपका बिल्डअप होगा, आपका इमेज, उससे आपको ब्रांड्स बनेंगे। भीड़ तो भीड़ से ब्रांड बनता है। चलिए, और चाहे भीड़ चाहे आप जैसे भी इकट्ठा कर लो, भीड़ भीड़ से ब्रांड बनता है और फिर आपको ब्रांड्स मिलते हैं, आपको स्पॉन्सरशिप वगैरह मिलता है। तो पैसे बनाओ और पैसे को डोनेट करो। ये एक साइकिल की तरह है। आप चाहे जो भी काम करो, गलत काम करो, सही काम करो, गालियाँ दो या फिर जो भी करो, फॉलोअर्स आपको बढ़ाने, फिर आपको ब्रांड आएगा, ब्रांड से पैसा मिलेगा, फिर इसको आप डोनेट करो, फिर उस डोनेशन से डोनेशन से आपको डिफेंड करने वाले मिल जाएंगे, चाहे आप गलत काम कर रहे हो या सही काम कर रहे हो, और फिर उससे आपका चीज़ें बढ़ेंगी और ये पूरा साइकिल ऐसे ही चलता रहता है। वो इसमें क्या ही मैं कहूँ, तो जो भी है यही है। अब ये देखेंगे बॉलीवुड में भी ऐसे ही चीज़ें काम होती हैं। बहुत सारे ऐसे एक्टर हैं जिन्होंने कितना सारा क्राइम करके रखा है, बट फिर भी उनको डिफेंड करने वाले हैं कि उन्होंने कोविड में खाना खिलाया खिलाया इतने इतने लोगों को, खाने के पैकेट्स बांटे, तो इस तरीके से डिफेंड करने वाले लोग चले आते हैं। लेकिन उनको ये पता नहीं होता कि गालियाँ देकर आप यहाँ इस प्लेटफॉर्म पर एक जनरेशन को ख़राब कर रहे हो। भले ही आपने भूकंप में डोनेशन किया हो, बाढ़ में डोनेशन किया हो, लेकिन जो कल्चर बिगड़ा हमारा वो पूरा का वो कभी सुधर नहीं सकता। हो सकता है कि बाढ़ में जो थी वो चीज़ें रिकवर हो जाएंगी, वापस पहले जैसी हो जाएंगी, जो भूकंप में जो चीज़ें बिगड़ी वो पहले जैसी हो जाएगी, लेकिन जो कल्चर बिगड़ा, जो एक पूरा का पूरा जनरेशन अलग तरह से सोचने का उनका विचार बदल गया अपने माँ बाप के प्रति, अपने भाई बहन के प्रति, कि कहीं भी कुछ भी गालियाँ दे तो, तो उससे कोई ज़्यादा फ़र्क पड़ता नहीं है। तो वह जो बिगड़ा उसका सुधार अब नहीं हो पाएगा, वो अब बिगड़ चुका है।
तो ये है दोस्तों, लेकिन इतना डेप्थ में लोग सोचते हैं, कभी कभी मुझे लगता है कि मैं बेवकूफ़ हूँ जो मैं ऐसी बातें सोचता हूँ, या तो मैं बेवकूफ़ हूँ या फिर मैं बहुत ज़्यादा होशियार हूँ इन सब लोगों से जैसा सोचता हूँ। सो ये है तरीका सही कि आपको भीड़ जमा करना होता है, चाहे आप किसी भी तरीके का भीड़ जमा करें, फिर आपका ये वर्कआउट करेगा सही तरीके से, जो कि काफ़ी सारे लोगों ने किया। किसी ने गालियाँ देकर भीड़ जमा की, किसी ने प्रवचन देकर भीड़ जमा किया और किसी ने एक्टिंग देकर भीड़ जमा किया। ऐसा ज़रूरी नहीं कि आप अच्छा काम करके भीड़ जमा करोगे तो ही आप चीज़ें कर पाओगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। ये बस मुझे भ्रम था तो वो ख़त्म हो गया लगभग लगभग। अब तो आपको प्रैक्टिकल करना है तो आप जाकर देखिए किसी, अब जाइए Instagram पे कोई पोस्ट डालिए, अगर वायरल कर दिया आपका कि आपने इस यूट्यूबर को बोला हो कि ये तो गालियाँ देता है, कल्चर बिगाड़ता है, बच्चे बिगाड़ता है, फिर देखिएगा वहाँ पर आपको डिफेंड करने वाले लोग आए आ जाएंगे ये बोलते हुए कि उसने भूकंप में इतना डोनेशन किया है, उसने बाढ़ में इतना डोनेशन किया है। उनको मतलब नहीं है कि उससे बच्चे बिगड़े हैं या नहीं बिगड़े हैं, उसको दिख रहा है कि हाँ इसने ये डोनेट किया। इसी तरीके से आप कोई एक्टर है जिसने गाड़ी से किसी को कुचल दिया हो, आप उसके बारे में कुछ बोल दीजिए तो वहाँ पर आपको डिफेंड कर लें कि इसका एक फाउंडेशन है या फिर संस्था है जहाँ से काफ़ी अच्छा ये लोग डोनेट करते हैं, अच्छा अच्छा काम करते हैं। उसी तरीके से आप अगर किसी कोई जो ढोंगी बाबा टाइप होते हैं जो प्रवचन देते हैं उसके बारे में अगर आप कुछ बोलेंगे तो उसको डिफेंड करने के लोग चले आएंगे कि वो तो वृद्धाश्रम वो चला रहे हैं, इतने लोगों को फ्री में खाना खिलाते हैं। तो उन लोगों को, इन लोगों को इतना ही दिखता है, वो बंदा है और उसका किया हुआ काम, उसकी जो बुराई हो या फिर उससे जो क्या बेस बन रहा है वो नहीं दिखता। वेल ये अलग टॉपिक पे हम लोग चले गए, हम लोग ऐसे टॉपिक पे नहीं जाएंगे दोस्तों, ऐसे टॉपिक पे हमें नहीं जाना जिससे हमें गालियाँ पड़े। सो ये है अभी, अब इसको नेगेटिवली नहीं लेना है कि मैं paid courses बनाने वाला हूँ तो फ्री में नहीं बनाऊंगा, ऐसा बिल्कुल मैं फ्री में सब कुछ आएगा। मैं paid courses अभी भी मैं सोच रहा हूँ, I think मैं न, हो सकता है कि ना लाऊँ, क्या पता, क्योंकि मैंने रिसेंटली आपने देखा होगा कि मैंने लैंगचेन जो स्टडी मटेरियल था उसको मैंने फ्री कर दिया। अगर आप लोगों को नहीं पता, आप यहाँ पर लैंगचेन जाएंगे आपको फ्री में डाउनलोड होने का मिल, मिल जाएगा। जिन लोगों ने परचेज़ किया था मैंने उसको वापस से रिफ़ंड कर दिया कि भाई अपना पैसा वापस ले लो, ये फ्री में है तो फ्री में यूज़ करो, क्यों ही पैसा इसमें देना। तो कहीं ना कहीं चीज़ें जो पास्ट में गुजरती हैं वो रिफ्लेक्ट करने लगती है आपके प्रेजेंट में, और लेकिन आप इसको फ्यूचर में लेके नहीं जा सकते। ये भी एक सत्य है, सत्य वचन है, और चीज़ें बदलने की आवश्यकता पड़ती है। अगर आप नहीं बदलते हैं तो फिर आप दुनिया से कहीं पीछे रह जाएंगे। तो देखते हैं दोस्तों क्या हो सकता है, और कोशिश जारी है अपने आप को थोड़ा सा अपग्रेड करने की। और ये जो बैकग्राउंड है, एक, एक, एक बात, एक बात और छोटा छोटी सी बात, ये जो बैकग्राउंड आप देखते हैं ना, ये मैं ठीक कर दूंगा। तो ये मैं इसे ठीक करूँगा जब मेरा नया बनेगा उस वक्त, जिस पे टाइम लगेगा, मे बी दुर्गा पूजा तक आपको देखने को मिलेगा। ओके, सो यही है। अभी देखते हैं क्या सजेशन है आपका, वो नीचे कमेंट में ज़रूर आप लिख सकते हैं अगर आपको लिखना हो, इच्छा हो तो। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लेना। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।